हेलो दोस्तों, welcome to the Zorawar classes और आप सब लोगों का स्वागत है केमिस्ट्री की आज के सेशन में, जो हमारा MATTER है जिसका नाम MATTER है, और आज हम उस MATTER के चैप्टर का पार्ट थर्ड पढ़ रहे हैं। इसके पहले मैंने दो पार्ट आपका कंटेंट पढ़ा है, माइंड it, content पढ़ा है, not question answer, ठीक है। तो वो कंटेंट को आप जाके प्लेलिस्ट में देखिएगा, तो प्लेलिस्ट में आपको कंटेंट पूरा का पूरा मिल जाएगा। सो केमिस्ट्री का आज हम पार्ट थर्ड पढ़ रहे हैं और उस पार्ट में मैंने लिखा है जैसा कि don't miss it, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं कि इसको आपको मिस नहीं करना है, बहुत ध्यान से समझना और सोचना है, क्योंकि यहाँ पे हम सीखेंगे कि MATTER कैसे अपने स्टेट्स को चेंज करता है, अपनी अवस्थाओं को एक द्रव्य या पदार्थ कैसे बदलता है, इसके बारे में पूरा का पूरा आज हम सीखने वाले हैं, ठीक है। और उसके अंतर्गत हम क्या पढ़ेंगे, टेम्परेचर, जो कि डिपेंड मेल्टिंग पॉइंट, एक बॉइलिंग पॉइंट, इस सब चीजों में टेम्परेचर का कुछ ना कुछ हाथ होता है। तो ये सारी चीजों पे जब हम देखेंगे और उस सारी चीजों पे हम देखेंगे कि क्या-क्या पॉइंट्स पे किस-किस तरह से अपने टेम्परेचर को वो चेंज करता है, क्या-क्या प्रॉपर्टी रखता है, वो सारी चीजें, और किस प्रोसेस को किस नाम से जाना जाता है, इन सारी चीजों के बारे में हम आज की क्लास में देखेंगे। तो जब से कि आप लोग देख पा रहे होगे, इस पूरे डायग्राम को मैं कल यानी नेक्स्ट वीडियो में पूरे डायग्राम को मैं कंप्लीट करूंगा। आज हम सिर्फ ये दोनों चीजों को पढ़ पाएंगे। अगर हम कल क्लियरिफिकेशन करें तो सिर्फ हम ये दोनों को चीजों को पढ़ पाएंगे, एंड नेक्स्ट वे में जब नेक्स्ट टाइम हम पढ़ेंगे तो इसको भी पढ़ेंगे और इसको भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए देर ना करते हुए हम स्टार्ट करते हैं अपना सेशन। जैसा कि मैं आपको बता दूं कि हम लोग अपने prt के सिलेबस में क्या क्या कंप्लीट कर लिए हैं, आप सबको पता है, मैं आपको बार बार बताते चलता हूं क्योंकि हमें पता होना चाहिए कि हमने पढ़ा क्या है, आगे पढ़ना क्या है, ठीक है। तो जो लोग नए जुड़े हैं सबसे पहले तो वो लोग ये सोच लें, ये समझ लें कि ये जो व्हाट्सएप आपके पास होता है मोबाइल में, सबके पास होगा, है ना, उस पे आपको ये नंबर पे अपना नाम और पोस्ट, अगर आप prt की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो prt लिख के, और अगर आप tgt की प्रिपरेशन कर रहे हो तो tgt लिख के इस नंबर पे आपको अपना नाम और पोस्ट मैसेज कर देना है, जो कि अंकित सर का नंबर है, ठीक है। चलिए, तो हमने फिजिक्स में आपको बता दूं कंप्लीट कर दिया है, जिसमें चार प्रैक्टिस सेट के साथ, मतलब आप सोच सकते हो लगभग 50 क्वेश्चन, एंड साथ ही साथ मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन 10 क्वेश्चन को कंप्लीट करा है, यानी लगभग 60 क्वेश्चन प्लस एक एक कंटेंट। जो पुराने बच्चे हैं उनको पता होगा कि मैंने एक एक कंटेंट को काफी अच्छे से क्लियर किया है। आज हम पढ़ रहे हैं MATTER. MATTER में मैंने आपको लिक्विड एंड गैसेस के बारे में थोड़ी प्रॉपर्टी बताई थी, बट आज हम आपको ये भी बताएंगे कि ये liquid to solid, solid to gas and gas to liquid कैसे चेंज होती हैं चीजें, और किस बेस पे चेंज होती हैं, क्या उसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं, ये सारी चीजों को हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो characteristic of particle of matter, तो इसमें क्या होता है, मैंने आपको प्रीवियस क्लास को थोड़ा सा कनेक्ट कराने की कोशिश की है। तो मैंने आपको बताया था पार्टिकल्स के पास तीन तरह के गुण पाए जाते हैं। देखो ये लिखा इंग्लिश में है, बट दोस्तों जिनको इस इंग्लिश में प्रॉब्लम होती है वो ये समझें कि अगर आप इतनी भी इंग्लिश नहीं जानोगे तो केवीएस में 20 नंबर की इंग्लिश आने वाली है। इसलिए इतना तो समझने की कोशिश किया करो। जहां बहुत ज्यादा केवल इंग्लिश ही इंग्लिश लिखी रहती है वहां मैं ऑलरेडी आपको हिंदी प्रोवाइड करा देता हूं। जैसे क्वेश्चन आंसर हम करते हैं तो उसको मैं हिंदी में दे देता हूं, because question answer is the most important thing जहां से हमारा नंबर कट सकता है। बट यहाँ पे जब आप पढ़ते हो तो मैं हिंदी बता ही रहा हूँ ना, तो उसको कनेक्ट कराने की कोशिश किया करो। ओके, चलिए, तो दिया गया particles of matter have space between them. तो जो MATTER होता है इसके जो पार्टिकल्स होते हैं, जैसे मान लो कि आपके सामने एक सॉलिड रखा है, या कह सकते हो कि एक बर्फ रखा है, तो इसके जो पार्टिकल्स होंगे वो बहुत करीब होते हैं, इनमें स्पेस बहुत कम होता है, फिर भी स्पेस होता है, स्पेस फिर भी होता है, ठीक है। उसी तरह से अगर एक पानी है तो पानी के पार्टिकल्स के बीच में स्पेस थोड़ा ज्यादा होगा, और अगर गैस है तो उसके बीच में स्पेस क्या होगा, और भी ज्यादा होगा। इसी तरह से यहां पे लिखा गया है कि जो पार्टिकल्स होते हैं वो कंटिन्यू मूव करते हैं या कंटिन्यूअसली मूविंग होते हैं, मतलब वो हमेशा चलते रहते हैं इधर उधर। प्रॉब्लम यह है कि जो सॉलिड होगा हमारा, उसके जो पार्टिकल होंगे ये ज्यादा मूव नहीं करते हैं, या कह सकते हो कि सबसे लेस मूव करते हैं, ठीक है। अब देखो सॉलिड के पार्टिकल अगर हम मूवमेंट में देखें, मैं ऐसे बना देता हूं, एक डायग्राम बनाता हूं, ठीक है। एक तरफ मैं सॉलिड लिखता हूं, ध्यान से समझ लीजिए, पिछली क्लास को कनेक्ट कराओगे तभी आगे समझ पाओगे। तीन स्टेट हैं और इनमें हमें देखना है कि स्पेस क्या होता है, स्पेस किसमें ज्यादा होता है। तो सबसे कम स्पेस इसमें होता है और इससे ज्यादा स्पेस इसमें होता है, यानी थोड़ा सा मैक्स होगा, या कह सकते हो कि मैक्स then solid, ठीक है। इसमें स्पेस थोड़ा सा ज्यादा होगा सॉलिड में, एंड इसमें क्या होगा, मैक्सिमम स्पेस होता है किसमें, गैस वाले स्टेज में। चलो स्पेस का हो गया। अब हम देखते हैं कि मूवमेंट कैसा होता है, यानी मूवमेंट किस किस में सबसे ज्यादा किस में कम होता है वो भी देख लेते हैं। तो आप बताओ सॉलिड में जो मूवमेंट होगा वो लेस होगा, सबसे कम होगा, एंड इसमें क्या होगा, मैक्सिमम then किससे होगा, सॉलिड होगा, यानी सॉलिड से ज्यादा ये मूव करते हैं। एंड गैसों में जो पार्टिकल्स होते हैं इनका जो मूवमेंट होता है वो क्या होता है, मैक्सिमम होता है। अट्रैक्शन की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो ये हमारा स्पेस हो गया, ये मूवमेंट हो गया। अट्रैक्शन की बात कर लेते हैं, अट्रैक्शन जो होता है वो सबसे ज्यादा किसमें होता है, सॉलिड में होता है, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा सॉलिड में। एंड लेस देन किससे होता है, यहाँ पे थोड़ा सा कम होता है किससे, सॉलिड से, ठीक है, एंड यहाँ पे सबसे कम होता है, सबसे लेस होता है, यानी मिनिमम होता है। तो आप देखो अट्रैक्शन के केस में चीजें उल्टी हो जा रही हैं, यानी सॉलिड में सबसे ज्यादा अट्रैक्शन होता है उनके पार्टिकल्स में, लिक्विड में सॉलिड से थोड़ा कम होता है, और गैस में सॉलिड से और भी कम होता है, यानी सबसे कम होता है। तो क्वेश्चन यहां से भी बन सकता है दोस्तों कि निम्नलिखित में से किस फेनोमिनन में सबसे ज्यादा मैक्सिमम या मिनिमम चीजें सॉलिड के अंदर पाई जा सकती हैं, ये ध्यान रखना। तो ये सब फेनोमिनन है, अगर उनके पार्टिकल्स के फेनोमिनन के बारे में क्वेश्चन उठाता है तो यहाँ से ये डायग्राम आपको याद होना चाहिए, और अगर याद नहीं है तो आप समझ सकते हो। तो क्वेश्चन को समझ के आंसर करना, क्योंकि ये केवीएस है, ये ऐसा नहीं है कि जो आप रट के जाओगे वो पूछेगा। क्लियर? चलिए आगे देखते हैं। तो दिया गया है मैटर चेंजेस इट्स स्टेट, तो जैसा कि लिखा गया matter changes its state by temperature. Temperature के बेस पे किस किस तरह से, यानी कि तापमान के कह सकते हो आधार पर किस किस तरह से कोई पदार्थ अपनी अवस्था को परिवर्तित करता है, इसके बारे में हम देखते हैं। ठीक है, तो सॉलिड, जैसा कि देख रहे हो एक आइस जो है वो क्या हो रहा है, पिघल रहा है, किसमें, पानी में। तो आप देख सकते हो कि ये जो सॉलिड है यानी जो आइस है ये किसमें चेंज हो रहा है, ये आपके लिक्विड में चेंज हो रहा है। एंड ये जो लिक्विड में चेंज हो रहा है, या कह सकते हो कि जो हमारा बर्फ है ये किसमें चेंज हो रहा है, वाटर में, यानी लिक्विड में क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, ये जब चेंज होता है ना तो इसे बोलते हैं मेल्टिंग। मेल्टिंग या कह सकते हो मेल्टिंग पॉइंट इसका कुछ होता है, उसके बाद वो क्या होता है, गलना शुरू होता है। हिंदी में इसे गलनांक बोलते हैं। क्या बोलते हैं, गलनांक। तो एक ऐसा टेम्परेचर, अभी इसकी मैं पूरी डेफिनेशन दूंगा, बस आप समझो यहाँ पे, जब कोई सॉलिड किसी लिक्विड में एक ऐसे टेम्परेचर पे, एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर पे या प्रेशर पे जब किसी लिक्विड में बदलना शुरू हो जाए तो वो पॉइंट क्या कहलाता है, वो क्या कहलाता है, वो आपका मेल्टिंग पॉइंट कहलाता है। जैसे मान लो एक बर्फ है, ये बर्फ है, इसको आप क्या कर रहे हो, गर्म करने जा रहे हो, और जिस टेम्परेचर पे ये बर्फ पिघलना शुरू हो जाए, ध्यान समझना, जिस टेम्परेचर पे पिघलना शुरू हो जाएगी वही उसका क्या कहलाएगी, मेल्टिंग पॉइंट कहलाएगी। क्लियर हुआ? तो जब किसी सॉलिड को हम किसमें चेंज करना शुरू करते हैं, लिक्विड में, then ये क्या हो जाएगी, मेल्टिंग पॉइंट। नेक्स्ट हम देखते हैं तो आपका आता है लिक्विड। अब देखो जैसे मान लो इसमें पानी रखा है, यहाँ पे आग लगा दी गई, ठीक है, आग लगा दी गई, ये सेंस अलग मत लेना। तो यहाँ पे जब नीचे क्या कर दिया गया है, हमने आग जला दी है, तो ये पानी क्या हो रहा है, बॉयल हो रहा है, ठीक है, बॉयल हो रहा है। अब देखो शब्द क्या आ रहा है, बॉयल, इसका मतलब एक ऐसा पॉइंट होगा टेम्परेचर का जहां से बॉइलिंग हो रहा होगा। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, रबड़ देखे हो, रबड़, ठीक है, जितने लोगों ने रबड़ देखा होगा, रबड़ जो खींचा जाता है, जिसको खींचने में फैलता है, इसी तरह से रबर को एक मान लो ये रबर है और मैं इसको खींच करके ऐसे खूब बड़ा सा बना रहा हूं, खूब बड़ा सा बनाया, ये इतना बड़ा फैल सका। प्रॉब्लम क्या है कि इस रबर को अगर मैं अब थोड़ा सा भी खींचूंगा, ध्यान से समझना इस चीज को, अगर मैं थोड़ा सा भी खींचूंगा तो टूट जाएगा। तो वही जो पॉइंट है जहां पे ये टूटता है उसी पॉइंट को इलास्टिसिटी बोला जाता है, प्रत्यास्थता बोला जाता है, यानी फैलने की जो क्षमता होती है जहां पे खत्म हो जाए। जैसे इसी तरह से पानी जो है वो लिक्विड है, तो लिक्विड में ऐसा पॉइंट कि जब तक ये लिक्विड में है और लिक्विड से जैसे ही ये किसमें चेंज हो रहा है, गैस में, तो एट this point हम कहते हैं ये क्या हो रहा है, बॉयल होना शुरू हो रहा है, और इसी पॉइंट को क्या कहा जाता है, बॉइलिंग पॉइंट कहा जाता है। I hope आपको क्लियर हो रहा होगा क्या कहा जाता है, इसी पॉइंट को बॉइलिंग पॉइंट कहा जाता है, जब इसी स्टेज में ये क्या करना शुरू होता हो, चेंज करना शुरू होता हो, ठीक है। तो ये ध्यान दीजिएगा, ये इलास्टिसिटी आपको पढ़नी नहीं है, ये फिजिक्स का टॉपिक होता है, इंटरमीडिएट में I think पढ़ाया जाता है। प्रत्यास्थता यानी किसी चीज के फैलने की जो क्षमता होती है उसे बोलते हैं, बट आप लोग ध्यान में रखिए, आगे आपको पढ़ाना पड़े तो आप उसको बता सकते हो, ठीक है। इसी तरह से गैस की बात करते हैं तो गैस में जो कॉम्फर सुने होंगे यानी कपूर, ठीक है, कॉम्फर जो सुने हो आप, उसका क्या होता है, उसका शेड्यूल ये होता है कि उसको जैसे ही हम आग लगाते हैं वो तुरंत लिक्विड में ना चेंज होकर के किसमें चेंज हो जाता है, गैस में चेंज हो जाता है। And its process is called as sublimation. क्या कहा जाता है इसको, सब्लिमेशन, हिंदी में ऊर्ध्वपातन कहा जाता है। हिंदी में क्या कहा जाता है, ऊर्ध्वपातन। ध्यान रखना इस चीज को, ठीक है। इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है, सब्लिमेशन यानी ऊर्ध्वपातन, यानी किसी भी सॉलिड के डायरेक्ट गैस में कन्वर्ट होने की प्रोसेस। ध्यान से समझना, आगे कल मैंने बोला था ना कि मैं आज गैस से सॉलिड कन्वर्ट करा दूंगा, अब आज मैंने गैस से सॉलिड कन्वर्ट करा दिया, सॉलिड से गैस भी मैं कन्वर्ट करा दूंगा, बट अब जो प्रोसेस बच रही gas to liquid and liquid to gas and फिर liquid to solid and solid to liquid, ये वाली प्रोसेस पूरा हम लोग कल कंप्लीट पढ़ेंगे इस चीज के बारे में, ध्यान दीजिएगा इस चीज को, ठीक है। तो ऊर्ध्वपातन जो होता है वो क्या होता है कि जब किसी भी सॉलिड को हम गर्म करते हैं वो किसमें चेंज हो जाता है, गैस में, तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, सब्लिमेशन कहते हैं। चलिए अब डिटेल में देखते हैं, विथ डेफिनेशन समझते हैं चीजों को। तो जैसा कि हमारा पहला डेफिनेशन दिया गया है आपके सामने, melting point. Melting point is what? The minimum temperature at which a solid melts to become a liquid. एक सबसे कम तापमान जिसपे क्या होता है, एक सॉलिड जो होता है वो गलना शुरू होता है, क्या होने के लिए, बिकम अ लिक्विड, एक द्रव बदलने, द्रव में होने के लिए जब क्या होता है वो गलना शुरू होता है, at the atmospheric temperature pressure is called melting point. At the atmospheric temperature pressure is called melting point. Is it clear? तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि मेल्टिंग पॉइंट वो होता है जब कोई भी सॉलिड गलना शुरू होकर के क्या हो जाता है, लिक्विड में चेंज होना शुरू हो जाए, तो उसे हम क्या कहते हैं, मेल्टिंग पॉइंट कहते हैं। ठीक है, उस पॉइंट को मेल्टिंग पॉइंट कहते हैं। अब देखिए टेम्परेचर की बात आ गई तो एक एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर कितना होता है, तो 8 एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो होता है वो 1.01 into 10 to the power 5 pascal. The most important चीज है ये कि ये 1 एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर जो होता है या प्रेशर जो होता है 1.01 into 10 to the power 5 pascal जो होता है मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जा सकता है what is the value of 1 atmospheric pressure. ध्यान दीजिएगा, what is the value of 1 atmospheric pressure. मैं वर्ड यूज कर रहा हूं प्रेशर यानी कि दाब। ठीक है, I hope आपको क्लियर हुआ होगा। अब देखिए ध्यान से आगे, जो एसआई यूनिट होती है टेम्परेचर की, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं दो चीजें आज बहुत इंपॉर्टेंट ले आके रखा हूं जहां से डायरेक्ट क्वेश्चन बन सकता है आपके एग्जाम में कि जो एसआई यूनिट होती है टेम्परेचर की, हम लोग क्या यूज करते हैं, डिग्री सेंटीग्रेड। मैक्सिमम बच्चे ये लगा के आ जाएंगे, but SI unit of temperature is nothing but kelvin. क्या होता है, केल्विन होता है एसआई यूनिट। अब बात आती है सर तो 0 डिग्री सेंटीग्रेड में कितना केल्विन, 273 केल्विन। क्या होता है, 273 केल्विन। क्लियर हुआ? तो इसी तरह से जो एसआई यूनिट होता है, अब इसी तरह से देखो जो हमारा बुखार नापा जाता है, फीवर जो उसे बोलते हैं, वो जो नापा जाता है वो किसमें नापा जाता है, वो डिग्री सेंटीग्रेड में नहीं नापा जाता है, वो किसमें नापा जाता है, वो फॉरेनहाइट में नापा जाता है। किसमें नापा जाता है, फॉरेनहाइट में। अच्छा अब ये भी सीख लो, इसी लगे हाथ मुझे याद आ गया। तो फॉरेनहाइट से सेंटीग्रेड में बदलने का फार्मूला क्या है, C/5 is equals to F minus 32/9। ये फार्मूला है सेंटीग्रेड से फॉरेनहाइट में चेंज करने का। मतलब अगर हमारी बॉडी का टेम्परेचर सेंटीग्रेड में 37 सेंटीग्रेड है तो फॉरेनहाइट में कितना होगा, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में मुझे दोगे। अगर हमारी बॉडी का टेम्परेचर 37 डिग्री सेंटीग्रेड होता है तो फॉरेनहाइट में हमारी बॉडी का टेम्परेचर कितना होगा, ठीक है। और जैसे बोलते हैं ना लोग कि सर जी 100 डिग्री बुखार है, डॉक्टर से बोलते हैं डॉक्टर साहब 100 डिग्री बुखार है, या डॉक्टर बोला 100 डिग्री है, तो वो डिग्री जो होती है ना बच्चा, वो सेल्सियस में नहीं होती, यानी सेंटीग्रेड में नहीं होती, नहीं तो बॉडी जल के राख हो जाएगी 100 डिग्री में, ठीक है।
पढ़े होगे 100 डिग्री सेल्सियस पे पानी उबलने लगता है। तो हमारी बॉडी में खून होता है, खून में पानी होता है, 75% पानी होता है। अब सोचो कि अगर हमारी बॉडी को 100 सेंटीग्रेड टेम्परेचर मिल जाए तो जो पानी है वो उबलने लगेगा, बॉडी बॉडी नहीं रह जाएगी। तो वो जो बुखार होता है वो फॉरेनहाइट में 100 में डिग्री में होता है, 100 डिग्री फॉरेनहाइट में होता है, not 100 degree centigrade होता है। तो याद रखिएगा इस चीज को भी कि बुखार में जो थर्मामीटर लगाया जाता है जिससे टेम्परेचर मापा जाता है उसमें हमेशा फॉरेनहाइट का इस्तेमाल किया जाता है, not centigrade. Clear हुआ? तो I hope ये चीजें आपको क्लियर हुई होंगी कि एसआई यूनिट क्या होती है टेम्परेचर की, केल्विन होती है। एंड 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना होता है, 1.01 into 10 to the power 5 pascal होता है। क्लियर? एंड हम सेंटीग्रेड से कैसे हम फॉरेनहाइट में चेंज करते हैं, C/5 is equals to F minus 32/9। आपको बताना है कि हमारी बॉडी का टेम्परेचर अगर 37 डिग्री सेंटीग्रेड है तो ये फॉरेनहाइट में कितना होगा। एंड मेरा एक और क्वेश्चन है कि आप सबको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है, फटाफट सर्च करके कहीं से भी पता लगाओ। अगर आप ctet क्वालिफाई किए हो ना तो आपको ये चीज पता भी होगी, अगर नहीं पता है तो जाके पता करो कि हमारी बॉडी का टेम्परेचर अगर 37 डिग्री सेंटीग्रेड होता है तो हमारे स्टमक का यानी कि हमारे पेट का जो टेम्परेचर होता है वो कितना होना चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं पूछा हूं, हमारे पेट का टेम्परेचर कितना होना चाहिए। Is it clear? तो दो क्वेश्चन आपको मिलते हैं, अगर 37 डिग्री हमारे बॉडी का टेम्परेचर है तो फॉरेनहाइट में कितना होगा एंड पेट का टेम्परेचर कितना होना चाहिए। आगे देखते हैं बॉइलिंग पॉइंट। तो बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है कि जब एक ऐसा टेम्परेचर जिसपे क्या होता है, लिक्विड क्या होता है, स्टार्ट हो जाता है क्या होना, बॉयल होना। तो इसी को देखो, यहाँ पे ये नहीं लिखा है कि लिक्विड गैस में बदलना शुरू हो जाता है, लिक्विड बॉयल होना शुरू हो जाए, बॉयल होना, जैसे बॉयलिंग अंडा देखे हो, बॉयल लोग बोलते हैं बॉयल दे दो, तो वो बॉयल होना शुरू हो जाए। अगर सोचो अगर वो गैस में बदलना शुरू हो जाता तो अंडा गैस बन के उड़ जाता, तो हम बॉयल अंडा खा ही नहीं पाते। मतलब जब लिक्विड सिर्फ उबलना शुरू हो जाए, क्या होना शुरू हो जाए, उबलना। कभी कभी चावल बनाए हो केवल खुले बर्तन में, खुले बर्तन मतलब कुकर में नहीं, कभी खुले बर्तन में चावल बनाओ तो देखो वो उबलता है, वो गैस नहीं बनता है, उबलता है। तो उसी पॉइंट को जिसपे वो उबलना शुरू होता है यानी बॉयल होना शुरू होता है, उसी को हम क्या कहते हैं, बॉइलिंग पॉइंट कहते हैं। तो लिखा गया the temperature at which a liquid start boiling at the atmospheric temperature, atmospheric pressure is known, atmospheric pressure तो मैंने आपको बता दिया, is known as its boiling point. ठीक है, जैसे मान लो कोई पानी है, ठीक है, और जब ये पानी ऐसे बुझबुझे के रूप में उबलना शुरू हो जाए, ठीक है, तो जिसमें ऐसे देखे होगे आप, जब पानी को उबालो खूब तेजी से तो उसके बर्तन में इस तरह से उबलना शुरू होता है, वाष्प नहीं बनाना है उसे, बॉयल करना है। तो उस पॉइंट को हम क्या कहते हैं, बॉइलिंग पॉइंट कहते हैं। समझ में आई बात? यानी कि इवेपोरेशन के पहले की, जस्ट पहले की जो प्रोसेस होती है उसे बॉइलिंग बोलते हैं।
ध्यान से समझ में आई बात? तो नोट करना इस चीज को, बहुत इंपॉर्टेंट है यहां से भी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हमारे पास क्या है। नेक्स्ट है सब्लिमेशन। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जब change of state directly from solid to gas, solid to gas, जब कोई भी स्टेट जो होती है, अवस्था होती है, वो डायरेक्ट कैसे में बदल जाए, सॉलिड से गैस में, then हम कह सकते हैं without changing it into liquid state is called sublimation, जिसे हिंदी में क्या कहते हैं, ऊर्ध्वपातन कहते हैं। क्या कहते हैं, ऊर्ध्वपातन। एंड इसी की जब रिवर्स हो जाए, यानी गैस से किसमें बदल जाए, सॉलिड में चीजें बदल जाएं, तो उसे हम क्या कहते हैं, डिपोजिशन। कल जब हम मिलेंगे दोस्तों तो मैं इसका एक एक एग्जांपल, एक एक चीजों को डिस्क्राइब करूंगा, आपको बताऊंगा, अच्छे से डिराइव भी करूंगा चीजों को, ठीक है। तो ये ध्यान दीजिएगा, जब इस गैस से लिक्विड हो जाए, देखो ये सबको याद होता है लेकिन ये नहीं याद होता है, जब गैस से लिक्विड हो जाए तो उस पोजीशन को हम क्या कहते हैं, या उस अवस्था को क्या कहते हैं, डिपोजिशन कहते हैं। यानी फिर से वो अपनी पोजीशन में वापस आ गया है, इसी को हम क्या कहते हैं, डिपोजिशन कहते हैं। अब जैसा कि आप सबने सारा सब कुछ देख ही लिया, तो मैं आपको शेड्यूल बता देता हूं। नेक्स्ट वीक का हमारा शेड्यूल क्या रहेगा, मंडे एंड ट्यूसडे, ध्यान से सुन लेना, मंडे एंड ट्यूसडे जो है वो हमारा का पूरा का पूरा साइंस का प्रैक्टिस सेशन चलेगा। ध्यान से सुनिएगा, प्रैक्टिस सेशन चलेगा। उसके बाद हमारा वेंसडे एंड थर्सडे आपकी इंग्लिश चलेगी, क्योंकि इंग्लिश हमारी बहुत ज्यादा बाकी है और अभी पीछे होती जा रही है, तो हमारी इंग्लिश चलेगी। और फिर इसी तरह से Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday and Friday को हम अपनी केमिस्ट्री फिर से पढ़ेंगे, ठीक है। हो सकता है ये केमिस्ट्री मैं यहाँ भी डाल दूं, एक ही प्रैक्टिस सेशन हो तो दो हमारी केमिस्ट्री की भी क्लास हो जाएगी, दो इंग्लिश की और एक प्रैक्टिस सेशन। तो इस तरह से हम चीजों को करते रहेंगे और फिर इंग्लिश का भी प्रैक्टिस सेशन एक दिन रखा जाएगा नेक्स्ट वीक में। सो हमें नेक्स्ट वीक की प्लानिंग पता होनी चाहिए। मंडे और ट्यूसडे को हमारे केमिस्ट्री चलेगी, या कह सकते हो हाँ केमिस्ट्री ही कंटिन्यू करते हैं, केमिस्ट्री चलेगी। ये दोनों दिन इंग्लिश चलेगी और इस दिन हम प्रैक्टिस सेशन रख लेते हैं। थोड़ा सा उल्टा कर लेना, लिख लेना अपनी कॉपी में। प्रैक्टिस सेशन हमारा रहेगा सर फ्राइडे को, तो प्रैक्टिस सेशन हम इस दिन करते हैं। बाकी इन दोनों दिन हम क्या करते हैं, केमिस्ट्री रखते हैं। तो इस चीज को ध्यान में रखिएगा, केमिस्ट्री हम इन दोनों दिन रखते हैं, इसके दिन और इसके दिन, जिससे जल्दी से जल्दी केमिस्ट्री भी खत्म हो, क्योंकि काफी लेंदी सिलेबस है और काफी ज्यादा हमें पढ़ना है, इसलिए हमें जल्दी जल्दी खत्म करना है, क्योंकि और भी सब्जेक्ट्स हैं, जब हम साइंस ही पढ़ते रहेंगे तो फिर हो चुका ना। सो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज जरूर से जरूर कमेंट बॉक्स में बताइए। मैक्सिमम लोग देखा करो यार, कितने दिन से हमसे जुड़े हुए हो तुम लोग, ठीक है। चलो thank you so much.